सो हाय एवरीवन, कैसे हो सभी के सभी, और आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम बड़े ही शानदार टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले तो अपना जोश मीटर कमेंट कर दो, बता दो यार एनर्जी कितनी है, पावर कितनी है, क्या तैयार हो पढ़ने के लिए। तो सबसे पहले तो अपना जो जोश मीटर है वो कमेंट में बताओ। और उसके बाद आज जो हम समझने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक और एक ऐसा टॉपिक जो कि बच्चों को समझ ही नहीं आता। बोलते हैं भैया ये जो लाइट है ना, लाइट, ये बड़ा ही मुश्किल टॉपिक है क्लास 10th का, क्योंकि इसके अंदर ना न्यूमेरिकल्स हमसे हो ही नहीं पाते। भैया concave mirror, concave lens, convex, convex, समझ ही नहीं आता क्या चल रहा है, मैग्निफिकेशन समझ नहीं आता, positive magnification, negative magnification, sign convention, numericals, कुछ समझ नहीं आ पा रहा। शांत शांत, मैं हूं ना, मैं हूं ना, है ना। Why to fear when your Prashant bhaiya is here. तो जब मैं हूं तो टेंशन की बात नहीं है। सबसे पहला काम आपको ये करना है, एक वन शॉट लेक्चर मैंने इसी चैनल पे ले रखा है, वो जाकर देख लेना, है ना, अगर आपको जल्दी से इस पूरे चैप्टर को समझना है, अपने कॉन्सेप्ट्स को अगर आपको क्लियर करना है तो। दूसरा काम है जो कि अपना आज का लेक्चर है। आज हम लाइट के पूरे के पूरे एनसीईआरटी के जो एक्सरसाइज क्वेश्चंस हैं वो सारे एक्सरसाइज यहां पर सॉल्व करने वाले हैं। हर एक सवाल को देखेंगे, समझेंगे। ज्यादातर आपने देखा होगा NCERT एक्सरसाइज, उसके अंदर न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन बच्चों को समझ नहीं आ पाते, तो आज समझा दूंगा, ऐसी ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा ना कि तुम भी बोलोगे भैया मजा आ गया, भैया क्या पढ़ाया, मजा आ गया, है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। एक नोटबुक पेन लेकर बैठो, है ना। बेटा मूवी नहीं चल रही जो तुम आ गए हो मुंह उठाकर कि भैया कुछ तो पढ़ाएंगे, पढ़ाएंगे तो हम सुन लेंगे। सुनना नहीं है, फिजिक्स है फिजिक्स, बायोलॉजी नहीं है जो सुनोगे, फिजिक्स है। फिजिक्स में क्या करना होता है, फिजिक्स में क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है, न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करना होता है। ट्रिक्स बताऊंगा, बस अपनी मैथ को थोड़ा स्ट्रांग रखना, है ना। बहुत सारे बच्चे कैलकुलेशन में मिस्टेक कर आते हैं, वो बहुत बेकार है। चलो स्टार्ट करते हैं, है ना। हम सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 से ही स्टार्ट करते हैं। ये पूरी एक्सरसाइज है, तो आप एनसीईआरटी को भी खोलकर अभी अपने साथ बैठ सकते हो। फटाफट से हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 1, जो कि है हमारा एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन बोल रहा है which one of the following material can not be used for making lens. Lens बनाने के लिए कौन सा मटेरियल काम नहीं आता, बताओ भाई। अरे बोल दे यार, ये तो बड़ा सिंपल है यार, ये, ये भी कराना पड़ेगा क्या। देख पहली लाइन तुझे बताई थी कि lens can be made up of any transparent material, एक ऐसा मटेरियल जिसमें से कि लाइट जा सकती है। तो क्या क्ले में से लाइट जा सकती है? अरे भैया नहीं जा सकती, क्ले में से कैसे लाइट निकल जाएगी यार, कैसी बेवकूफों वाली बात करने लगा है तू, है, है ना। क्ले है इसका सही आंसर। चलो बेटा अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा आ जाता है, image formed by concave mirror is observed to be virtual. ध्यान से देखना, पहली लाइन में ही क्वेश्चन पकड़ लेंगे हम। बोला है कॉन्केव मिरर। कॉन्केव मिरर क्या होता है? बच्चे बड़े कंफ्यूज रहते हैं भैया कॉन्केव कॉन्वेक्स। देखो मिरर के केस में ना, आ, केव, केव यानी क्या होता है? केव यानी होता है गुफा। गुफा कैसी होती है? गुफा होती है ऐसी, ऐसी होती है ना गुफा। गुफा के अंदर ये चिंटू लाल गया, चिंटू लाल गया तो गुफा कैसी थी? गुफा ऐसी थी, है ना। तो जो कॉन्केव कॉन्केव मिरर जो होगा वो हमेशा कैसा होगा? ऐसा होगा। मिरर के केस में याद करा रहा हूं। और कॉन्वेक्स कैसा होगा? इसके अपोजिट में होगा, ठीक है। तो ये चीज हमेशा आपको याद रखनी पड़ेगी। क्वेश्चन पे वापस से आते हैं। क्वेश्चन में बोल रहा है image formed by concave mirror is observed to be virtual. देख ले क्या बोल रहा है कि एक इमेज बनी है कॉन्केव मिरर से जो कि वर्चुअल है, इरेक्ट है और लार्जर है। आपको यह बताना है कि ऑब्जेक्ट कहां पर प्लेस किया गया है। देखो कॉन्केव मिरर के छह डिफरेंट डिफरेंट केसेस थे, आपको याद रहने चाहिए, पढ़ाए भी थे और मैंने बोला था सारे इंपॉर्टेंट है। और मैंने ये भी बोला था जो आखिरी का केस है, जो सिक्स्थ नंबर का केस था, जिसके अंदर ये आपका कॉन्केव मिरर होता था और हम कहां पर रखते थे? अरे बोलो रे, कहां रखते थे? पोल और फोकस के बीच में जब हम ऑब्जेक्ट को रखते थे तो कैसी इमेज बनती थी रे? वर्चुअल बनती थी ना भैया। कहां बनती थी? इस तरफ में इमेज बनती थी, है ना। याद आ गया? बहुत बढ़िया। तो भैया आंसर बता दो यार फटाफट, अरे फटाफट आंसर बता दो। आंसर क्या आएगा? आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा आपका बिटवीन, कहां गया? Between pole and principal focus. Answer will be D. बहुत बढ़िया यार, ये तो बड़े सिंपल सवाल है भैया। ऐसे सवाल आएंगे क्या? हाँ जी बेटा, ऐसे सवाल आएंगे। ये सिंपल सिंपल से सवाल हैं, दो कौड़ी के सवाल हैं, इनको हम यूं ही निपटा देते हैं ना। चलो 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 चलो, अरे आगे बढ़ जा भाई, आगे बढ़ जा। चलो अगला। अच्छा, इसकी जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगी, कहां पर मिलेगी? आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, तो आप टेलीग्राम भी ज्वाइन करके रख सकते हो। और मैं क्वेश्चंस थोड़े जल्दी जल्दी कराऊंगा क्योंकि टाइम हमारे पास कम है, हमें कम समय के अंदर ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। तो चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Where should an object be placed in front of convex lens to get real image of the same size of the object? देखो कौन से लेंस की बात कर रहा है? कॉन्वेक्स। कॉन्वेक्स कैसा दिखता था? जैसे ही मैं लेंस का नाम लूं ना, इमेजिन करना कॉन्वेक्स कैसा दिखता है। कॉन्वेक्स ऐसा दिखता था, बताओ भैया, ऐसा ही दिखता था हमारा कॉन्वेक्स लेंस। बहुत बढ़िया। क्या बोल रहा है? हमें रियल इमेज चाहिए और सेम साइज चाहिए बेटा, सेम साइज। तो याद करो, याद करो, क्या एक केस ऐसा था जिसके अंदर क्या हो रहा था बेटा? सेम साइज बन रहा था। मिरर के अंदर भी एक केस था और एक लेंस के अंदर भी था। लेंस के अंदर उस केस को हम क्या बोलते थे? जब भी आपका ऑब्जेक्ट, जब भी आपका ऑब्जेक्ट टू एफ वन पे है, याद आ गया, याद आ गया, ट्वाइस ऑफ द फोकस, वहां पर जब इमेज बनती थी इस तरफ पे, वो भी सेम आपकी साइज की बनती थी, याद आ गया। और ऐसा ही एक केस होता था मिरर के अंदर। मिरर के अंदर हम क्या बोलते थे? जब सेंटर ऑफ कर्वेचर पे है, याद है ना। ये सारे रे डायग्राम है, बार बार बोला था रे डायग्राम प्रैक्टिस करना, अगर नहीं करा तो बड़ी दिक्कतें आएंगी। आंसर फटाफट से टिक कर दो, एबीसीडी में से जल्दी से मुझे चैट के अंदर बता दो, चैट के अंदर बता दो क्या आ रहा है। आंसर आएगा at twice the focal length. बहुत बढ़िया। ये सिंपल सिंपल से लल्लू लल्लू से सवाल हैं, इनसे डर, इससे डर, इससे डर रहे हो? अरे यार चल यार, चल बेटा आज आगे बढ़ते हैं, अगले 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 सवाल की तरफ आ जाओ। क्या बोल रहा है? A spherical mirror, a spherical mirror and a thin spherical lens. एक मिरर भी है, एक लेंस भी है। आगे क्या बोल रहा है? Have each of focal length minus fifteen centimetre. देखो भैया, एक मिरर है, एक लेंस है, दोनों की जो फोकल लेंथ है वो नेगेटिव है।
नेगेटिव है। बताओ बेटा कौन सा मिरर कौन सा लेंस? बोला था याद कर लेना, कॉनकेव कॉन्वेक्स में कंफ्यूज मत होना। फिर से बता रहा हूं, फिर से बता देता हूं, जो आपका कॉनकेव मिरर होता है उसकी फोकल लेंथ इस तरफ होती है, इसलिए हमेशा इसकी फोकल लेंथ नेगेटिव आएगी। तो कॉनकेव मिरर हमेशा कैसा होगा? नेगेटिव फोकल लेंथ का, है ना। और जब जो कॉन्वेक्स होता है वो कैसा होता है? वो होता है आपका पॉजिटिव। ये याद रहना चाहिए। और सेम यही सेम होता है कहां पर, यही सेम चीज होती है आपके लेंस के केस में। जो कॉनकेव लेंस होता है, जो कॉनकेव लेंस होता है उसकी फोकल लेंथ हमेशा नेगेटिव होती है। समझ पाए? याद आ रहा है? धुंधली धुंधली यादों के अंदर याद आ पा रहा है? हाँ भैया थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है, कोई बात नहीं बेटा, रिवीजन करोगे तो याद आता जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? नेगेटिव है, यानी concave mirror and concave lens. तो आंसर ढूंढ लेना कहां गया, बोथ आर कॉनकेव। चलो यार भैया बड़ा सिंपल सवाल था, आगे बढ़ जाते हैं। चलिए अगले सवाल को देखते हैं फटाफट से। अगला आपका सवाल है, no matter how far you stand from a mirror your image appears erect, the mirror is likely to be. देखो क्या बोल रहा है कि आप कितना भी दूर चले जाओ, एक मिरर है आपके सामने, आप उससे कितना भी दूर चले जाओ, मिरर इरेक्ट है। इरेक्ट का क्या मतलब होता है? इरेक्ट का मतलब होता है सीधा। अगर चिंटू लाल सीधा खड़ा है तो चिंटू लाल सीधा ही दिख रहा है, है ना, चिंटू लाल सीधा ही दिख रहा है। तो बता दो भैया कौन सा मिरर है? अरे तुम्हारे घर में प्लेन मिरर है, प्लेन मिरर में सामने खड़े हो जाओ, कैसे दिख रहे हो? सीधे दिख रहे हो, उल्टे तो नहीं दिख रहे? उल्टे दिख रहे हो तो गड़बड़ है बेटा, चेक करवाओ अपने घर के अंदर, पूजा वूजा करवाओ, ठीक है। बट मजाक से हटके, पहला तो आपको पता है प्लेन मिरर, बट एक और होता है, कौन सा? याद करो कॉन्वेक्स, याद करो कॉन्वेक्स लेंस। जब भी मिरर, कॉन्वेक्स मिरर की जब भी हम बात करते हैं तो उसके अंदर दो केस आते थे, याद आया? दो केस आते थे और दोनों केस के अंदर क्या होता था? इमेज हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट बनती थी। तो आंसर क्या आएगा? इधर प्लेन और convex. Answer will be D. Clear है? बताओ जल्दी चैट के अंदर बता दो यार फटाफट। ये नोटबुक पेन लेकर बैठा करो, फिर बोल रहा हूं पिक्चर देखने नहीं आए हो। इनको लग रहा है कि यार भैया समर वेकेशन के अंदर इतनी सारी मूवीज देख ली कि अभी उससे उभर ही नहीं पा रहे हो, तो ऐसा मत करो, है ना। चलो बेटा अगले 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 सवाल की तरफ। Which of the following lens would you prefer to use while reading small letters found in a dictionary? एक डिक्शनरी आपको पढ़नी है भैया, और अब आपको ना स्मॉल लेटर देखने हैं, तो भैया बता दो यार भैया स्मॉल लेटर कौन से लेंस से आप देखोगे? एक बात बताओ, कन्वर्जिंग लेंस कौन सा है? एक बात बताओ कन्वर्जिंग लेंस कौन सा है? जो कन्वर्जिंग लेंस होगा उसी की मदद से ही तो हम स्मॉल लेटर देखेंगे, हाँ या ना बोल? बिल्कुल। तो कन्वर्जिंग लेंस कौन सा होता था? कॉन्वेक्स होता था। याद आ गया? ये कौन सा होता था? कॉन्वेक्स होता था। ये तो भैया हमें याद है। तो आंसर तो कॉन्वेक्स होगा, बट कॉन्वेक्स में भी दो केस हमें दिए हैं। पहला केस है सी और एक है ए। ये इन दोनों में से कौन सा सही होगा? बड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लो, बार बार पूछा जाता है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं। अब समझना मेरी बात, देखो आपको इसमें याद करना पड़ेगा जब हम रे डायग्राम्स बना रहे थे उसमें हमने क्या देखा था। एक बार वापस से रिकॉल करते हैं फटाफट से, टाइम कम है, जल्दी जल्दी रिकॉल करवाता हूं। ये देखो, मान लो ये कॉन्वेक्स है, ठीक है, मान लो एक मोमबत्ती जी थी जो कि दूर थी। जब हमने मोमबत्ती जी की इमेज देखी थी, जब मोमबत्ती जी बहुत दूर थी तो इमेज कैसी बन रही थी? छोटी बन रही थी। जैसे जैसे मोमबत्ती जी आगे आती गई, आगे आती गई, आगे आती गई, आगे आती गई, याद करो क्या इमेज भी बढ़ रही थी? क्या इमेज का साइज भी बढ़ रहा था? बिल्कुल बढ़ रहा था। जब हमारी मोमबत्ती जी कहां पर आई? फोकस पे। याद करो जब हमारी मोमबत्ती जी फोकस पे आई तो क्या हुआ था? तो क्या हुआ था? जो इमेज थी वो बहुत बड़ी बनी थी। याद आ गया, याद आ गया, बहुत बढ़िया, याद आ गया, बहुत बढ़िया। तो क्या हम इससे यह बोल सकते हैं, क्या हम इससे यह बोल सकते हैं कि एक लेंस, क्या बोल रहा हूं मैं, ध्यान समझना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं, मिस मत करो। मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, एक लेंस जिसकी जितनी कम फोकल लेंथ, एक लेंस जिसकी जितनी कम फोकल लेंथ, जितनी कम फोकल लेंथ, उतना ज्यादा बड़ा वो हमें किसी इमेज को दिखा पाएगा। समझ पाए, समझ पाए? जिसकी जितनी कम फोकल लेंथ उसमें जो इमेज बनेगी वो उतनी बड़ी बनेगी। क्या पॉइंट क्लियर है? क्या पॉइंट क्लियर है? बहुत बढ़िया। तो इसका सही आंसर क्या आएगा? देख लो कि किसके अंदर जो आपकी जो फोकल लेंथ है वो कम है। कौन से केस के अंदर कम है? ऑब्वियस सी बात है सी के अंदर। देखो सिर्फ पांच सेंटीमीटर दी है, जितनी कम फोकल लेंथ उतनी ज्यादा क्या मैग्नीफाइड इमेज। तो answer will be C. Clear है बेटा? अरे बोल दे यार, फटाफट से बोल दे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो चलो बेटा, अच्छा क्वेश्चन था, स्टार मार्क कर लेंगे। फटाफट से आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। अब आ गए हैं न्यूमेरिकल सेवन से स्टार्ट हुआ है, थाला फॉर दी रीजन। चलो चलो भैया क्वेश्चन देखो और सॉल्व करने की मेरे साथ साथ कोशिश करना। देखो मैं ट्राई करूंगा मैं सारे क्वेश्चन सॉल्व कराऊं, बट इतने कम समय के अंदर सारे क्वेश्चन सॉल्व कराना प्रैक्टिकली उतना पॉसिबल नहीं है, तो मैं जल्दी कराने की कोशिश करूंगा, बट आपका फोकस नहीं हिलना चाहिए। आ जाओ जल्दी। देखो, we wish to obtain an erect image of an object using a concave mirror. हम क्या कर रहे हैं, कॉन्केव मिरर की मदद से एक इरेक्ट इमेज बना रहे हैं। इरेक्ट का बड़ा भाई कौन? बोल भाई कौन है? वर्चुअल, है ना। इसका मतलब हमें इमेज चाहिए वर्चुअल और इरेक्ट, और हम कौन सा मिरर यूज कर रहे हैं? Concave mirror. फोकल लेंथ कितनी है बेटा? पंद्रह सेंटीमीटर। क्वेश्चन में बोल रहा है what should be the range of the distance of the object from the mirror. अरे फिर वही वही याद सवाल आ गया, ये बार बार दिख जाता है, ये ये बार बार दिख जाता है। और इसका इतना सिंपल सा सोल्यूशन है, बार बार बता चुका हूं कि याद रखना, जब भी फोकस और पोल के बीच में ऑब्जेक्ट होगा, जब भी फोकस पोल के बीच में ऑब्जेक्ट होगा, हमेशा याद रखेंगे इमेज कैसी बनेगी, वर्चुअल और इरेक्ट। और इसका जो डायग्राम है वो भी मैंने बार बार बोला था, इंपॉर्टेंट है कि भैया एक तो ऐसे लाइन पास कर देना फोकस से, ठीक है, और एक लाइन, एक लाइन कहां से पास करोगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर से, है ना। तो एक जो आपकी लाइन है वो कहां पर जाएगी, वो एक ऑब्जेक्ट से आपकी एक लाइट जाएगी कहां पर, सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ।
है ना। तो ऐसे ये दोनों दूर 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 जाएंगे और ये कहां पर जाकर मिलेगा, ये दोनों जाकर मिलते हैं वर्चुअल दुनिया के अंदर, रियल दुनिया के अंदर नहीं, वर्चुअल दुनिया के अंदर। तो ये वाला जो रे डायग्राम था ये भी इंपॉर्टेंट था, है ना। तो क्वेश्चन में क्या पूछा है, पहले क्वेश्चन में बोला है ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस क्या है मिरर से, तो क्या डिस्टेंस होना चाहिए पोल और फोकस के बीच में, यानी फोकस की कितना दे रखा है हमें, फोकल लेंथ दे रखी है 15 सेंटीमीटर, तो क्या मैं लिख दूं लेस देन 15 सेंटीमीटर। बता बेटा, बोल यार, बोल यार, अब ये मत लिख के आ जाना, ये मत लिख के आ जाना, बच्चे गलत लिख के आ जाते हैं। 0 टू 15 सेंटीमीटर ये मत लिख के आना। क्यों मत लिख के आना? क्योंकि 15 सेंटीमीटर पे नहीं रख सकते, फोकस पे नहीं रख सकते। अगर हमने ऑब्जेक्ट को यहीं पर ही रख दिया ना बेटा तो तो गड़बड़ हो जाएगी, तो तो रियल इमेज बन जाएगी, केस याद रखना। तो इस वजह से लेस देन 15, 15 से कम होना चाहिए। 15 से कम कितना भी चलेगा, चाहे 1 सेंटीमीटर, 2, 3, 4, 5 कुछ भी चलेगा, ठीक है। आगे देखते हैं क्या बोल रहा है, what is the nature of image, virtual है। Is the image large, बिल्कुल इमेज लार्ज है। ड्रॉ रे डायग्राम, लो भाई ये बन गया रे डायग्राम। बोला था रे डायग्राम इंपॉर्टेंट है, अगर अब भी नहीं पढ़ रहे हो तो भैया हाथ जुड़वा लो मेरे, बट पढ़ लेना, नंबर फुल आएंगे, है ना, है ना, नंबर सबके आएंगे, जैसे वो मीम चला, लेवल सबके निकलेंगे, बट निकलेंगे उसके जो कि हर रोज मेहनत करेगा। तो नंबर सबके आएंगे, बस आएंगे उसके जो कि हर रोज कंसिस्टेंसी से मेहनत करेगा। चलो बेटा आगे बढ़ते हैं फटाफट से अगले क्वेश्चन की तरफ। Name the type of mirror used in the following situations. कौन कौन से मिरर यूज किए जा रहे हैं, ये एनसीईआरटी के अंदर सेम ये क्वेश्चन गिवन है और इसका आंसर भी एनसीईआरटी के अंदर गिवन है। पहला है हेडलाइट। बताओ भाई हेडलाइट के अंदर कौन सा होता है? अरे बोल दे यार, एनसीईआरटी के अंदर साफ लिखा है, कौन सा भैया? कॉनकेव। क्यों, क्यों जरूरत है, रीजन क्या है, रीजन बताओ। देखो मैं आपको बता देता हूं, मान लो ये कॉनकेव है, है ना। अब हेडलाइट में एक जगह से लाइट निकल रही है, है ना, हेडलाइट में मान लो एक जगह से यहां से लाइट निकल रही है। अब वो लाइट जो है वो ऐसे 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 जाती है, लाइट जो है वो ऐसे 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 जाती है। अब रिफ्लेक्ट होकर वो लाइट क्या हो जाती है, पैरेलल हो जाती है। क्या हो जाती है बेटा? पैरेलल हो जाती है, है ना। इस वजह से यहां पर कॉन्केव मिरर को लगाया जाता है, क्योंकि हेडलाइट जो है, जो आपकी गाड़ी की हेडलाइट है, उसको तो बहुत दूर तक देखना है ना, उसे तो पैरेलल लाइट चाहिए ना, आपको पूरा एरिया देखना है ना कि भैया यहां पर कुछ है तो नहीं, यहां पर कुछ है तो नहीं, है ना। तो इस वजह से आपकी जो लाइट्स हैं वो पैरेलल होनी चाहिए। इस वजह से हम क्या यूज करते हैं, कॉन्केव। ये डायग्राम भी देख लो, ऐसा डायग्राम बनाकर समझा कर भी आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगला देखो, साइड रेयर व्यू मिरर, ये तो बार बार सबको पता है, जो अपना साइड वाला शीशा होता है जिसमें कि तुम अपने बाल सेट करते रहते हो, वो, वो जो मिरर है वो कौन सा होता है, सबको पता है, कॉन्वेक्स होता है। क्यों होता है? क्योंकि हमें दूर का देखना है और स्मॉल साइज ऑफ ऑब्जेक्ट को देखना है, मतलब हमें सब कुछ देखना है दूर तक, है ना। तो ये होता है। दो, अगला लास्ट होता है अपना सोलर फर्नेस। सोलर फर्नेस क्या होता है, जैसे आपके सोलर कुकर वगैरह नहीं होते जो कि सूरज की मदद से, सूरज की एनर्जी से चलते हैं, उन सब के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक मिरर लगता है जो कि है आपका कॉन्केव मिरर। क्यों लगता है? क्योंकि कॉन्केव मिरर से वो क्या करते हैं, एक जगह पर पूरी जो आपकी सनलाइट है उसको फोकस करवाते हैं, है ना। तो इसके आंसर्स भी एक बार फटाफट से देख लेना। जैसे पहला आपका आंसर है concave mirror are used as reflector in headlights of the car, और क्या बोला है, इसका मेन काम क्या है? इसका मेन काम है पैरेलल, पैरेलल कर देना। मैंने आपको बताया लाइट को पैरेलल भेजना, ये इसका मेन काम है कॉन्केव का। अगला है आपका कॉन्वेक्स, वो तो आपको पता ही है। और आखिरी आपका देख लेते हैं जो कि है कॉन्केव मिरर। क्यों? क्योंकि एक जगह पर हमें कंसंट्रेट कराना है पूरी सनलाइट को, तो इस वजह से ये आ जाता है आपका कॉन्केव। बताओ भैया क्लियर है बेटा? पीडीएफ मिल जाएंगी, टेंशन इतना क्यों टेंशन लेते हो, काहे इतना टेंशन लेते हो? पीडीएफ वीडीएफ मिल जाएंगी टेलीग्राम के ऊपर या फिर डिस्क्रिप्शन के अंदर। अगला क्वेश्चन है, ट्राई करो, एक मिनट में पानी पी लेता हूं जल्दी से। चलो चलें करते हैं सॉल्व। वन हाफ ऑफ दी, बड़ा इंपॉर्टेंट है भैया ये तो, ये सवाल तो भैया इतना इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है कि मैं क्या ही बताऊं। बच्चे इतना कंफ्यूज रहते हैं, ध्यान से पढ़ लेना, पेपर के अंदर दिख जाएगा, बोलोगे भैया ने बोला तो था इंपॉर्टेंट है, बट हम ही मूर्ख थे कि हमने ध्यान से सुना नहीं। बट देख जल्दी से सुन ले, देख one half of the convex lens is covered with black paper. क्या बोल रहा है? एक कॉन्वेक्स लेंस है, मान लो एक कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, ये अपना कॉन्वेक्स लेंस है, इसका जो हाफ पोर्शन है, मान लो ये वाला नीचे वाला पोर्शन ले लेते हैं, ये कवर्ड हो गया है किससे? एक ब्लैक पेपर से, एक काला पेपर मैंने इसमें लगा दिया है। अब क्या बोल रहा है? Will the lens produce complete image of the object. मान लो मोमबत्ती जी यहां पर हैं, तो क्या मोमबत्ती जी की पूरी इमेज बनेगी? हाँ या ना? बोल भाई फटाफट से, और अपना आंसर को जस्टिफाई भी करो, बताओ क्या लगता है। मैं बताऊं, इसका एक्यूरेट आंसर है यस, पूरी इमेज बनेगी, पूरी इमेज बनेगी। आप बोलोगे भैया कैसे बनेगी पूरी इमेज, चलो देख लेते हैं, बहुत सारे केसेस से पूरी इमेज बनेगी। पहले एक केस दिखाता हूं मैं आपको। इमेजिन करो एक लाइट गई पैरेलल, पैरेलल लाइट क्या करती है? फोकस से निकलती है, हाँ या ना? बोल दे भाई, हाँ या ना, बता, कोई समस्या, कोई दिक्कत? पैरेलल लाइट है, है ना। अब दूसरी लाइट मान लो, दूसरी लाइट मान लो ऐसे है, है ना, दूसरी लाइट मान लो ऐसे है, तो वो और बेंड हो जाएगी और वो और नीचे जाएगी और कहीं ना कहीं ये दोनों लाइट जाकर क्या होंगी, मिल जाएंगी, है ना। तो इमेज तो बन जाएगी, इमेज तो बन जाएगी। इसका एक और केस है जो कि एनसीईआरटी के अंदर गिवन है, जो कि आपको स्कूल्स के अंदर इस क्वेश्चन का सोल्यूशन बताया जाता है। वो सोल्यूशन मैं आपको एक बार फटाफट से बताता हूं, ध्यान से देखना। पहली लाइट रे तो ऐसी है, बट दूसरी लाइट रे जो है वो ऑप्टिकल सेंटर से निकले और ये दोनों कहीं पर जाकर क्या करें, इंटरसेक्ट कर जाएं, है ना। अब आप बोलोगे भैया यहां पर तो देखो कागज जो है वो थोड़ा सा ब्लैक है, तो देखो लाइट तो निकलेगी बट लाइट की जो इंटेंसिटी है वो बहुत ज्यादा लो हो जाएगी। समझ पाए, समझ पाए? तो अब ये वाला डायग्राम भी बनाकर आ सकते हो। ऑब्जेक्ट की इमेज बनेगी, पूरी इमेज बनेगी, बस एक दिक्कत है। क्या दिक्कत है? दिक्कत यह है जो इमेज बनेगी वो लो इंटेंसिटी की इमेज होगी। लो इंटेंसिटी का मतलब क्या है? थोड़ी सी ब्लर इमेज होगी, धुंधली इमेज होगी, ज्यादा क्लियर नहीं दिखेगी। क्यों नहीं दिखेगी? क्योंकि देखो लाइट रे पास करेगी ब्लैक पेपर में से तो लाइट उतनी क्लियरली नहीं दिखेगी, है ना, तो इस वजह से इमेज उतनी क्लियर नहीं बनेगी। तो ये इसका एक्यूरेट आंसर है, ये मैं आपको यहां पर दिखा भी देता हूं, है ना, ये आप आराम से देख सकते हो। उसके अलावा डायग्राम्स आप देख सकते हो, अगर नीचे का पोर्शन हमने ब्लैक कर रखा है तो ये वाला डायग्राम बना सकते हो, अगर ऊपर का पोर्शन हमने ब्लैक कर रखा है तो ये वाला डायग्राम बना सकते हो। आ गया समझ में? तो इमेज पूरी बनेगी, ये याद रखना। Very important question, double star एक बार फटाफट से मार्क कर लेंगे और आएंगे फटाफट से न्यूमेरिकल्स की तरफ। चलो देखो, an object 5 centimetre in length is held 25 centimetre away from the converging lens. देखो जैसे ही मैंने कन्वर्जिंग बोला, क्या करो, अपनी कॉपी के ऊपर लेंस बना लो, लेंस बना लो ताकि आपको याद रहे। यहां पर हम बात कर रहे हैं कॉन्वेक्स लेंस की। अब जैसे ही कॉन्वेक्स लेंस बनाया तो अब तुम मुझे खुद बता दो, इसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है नेगेटिव होती है? कॉन्वेक्स लेंस की पॉजिटिव होती है, याद है ना? ये सारी चीजें कैसे याद होंगी बेटा? प्रैक्टिस से याद होगी, प्रैक्टिस से। चलो अभी हम न्यूमेरिकल कर ही रहे हैं तो उससे पहले मैं आपको ना एक साइन कन्वेंशन के एक दो रूल समझा देता हूं, जिन बच्चों को नहीं आता वो एक बार ध्यान से समझ लो, जिनको आता है वो रिवाइज हो जाएगा उनका। देखो मान लो कोई लेंस है या मान लो कोई मिरर है, दोनों में सेम ही केस होता है। अगर कोई भी चीज लेफ्ट साइड में है, समझ पा रहे हो, लेफ्ट साइड में है तो उसको हमेशा नेगेटिव लेना। अगर कोई भी चीज राइट साइड में है तो हमेशा उसे क्या करना, पॉजिटिव लेना। क्या चीज समझ में आई? साइन कन्वेंशन का एक ही रूल है, जो चीज लेफ्ट वो नेगेटिव, जो चीज राइट वो पॉजिटिव। अब ये जो लेंस है इसकी फोकल लेंथ किस तरफ होती है? इसकी फोकल लेंथ होती है इस तरफ, मतलब क्या है, इसकी फोकल लेंथ होगी पॉजिटिव। समझ पाए? समझ पाए? ऑब्जेक्ट कहां पर होता है? ऑब्जेक्ट होता है यहां पर। <coughs> तो इसके ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस क्या होगा? यू की वैल्यू होगी हमेशा नेगेटिव। इमेज कहां बनती है? जो पांच केसेस हैं उसके अंदर इमेज बनती है इस तरफ, तो उन पांचों केसेस के अंदर v की वैल्यू होगी पॉजिटिव, बट एक केस के अंदर बनती है नेगेटिव। क्या चीज क्लियर है? क्या चीज क्लियर है? ये जो साइन कन्वेंशन है बेटा ये समझ लो, क्योंकि ये बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं। एक बार मैं आपको दूसरे लेंस का भी बनाकर दिखा देता हूं। ये बोर्ड भैया चल जाओ, क्यों परेशान कर रहे हो? डायग्राम को इग्नोर करेंगे और जल्दी जल्दी से समझेंगे। देखो इसके अंदर भी अगर कोई भी चीज, कोई भी चीज लेफ्ट साइड में है तो क्या होगी? वो नेगेटिव होगी, वरना पॉजिटिव होगी। ठीक है, इसकी फोकल लेंथ कहां होती है? इसकी फोकल लेंथ कहां होती है बेटा? इसकी फोकल लेंथ इस तरफ होती है। याद कर ले रे, अरे मूर्ख बालक याद कर ले, प्यार से मूर्ख बोलता हूं, ऑफेंड मत हुआ करो। ठीक है, तो इस तरफ होती है, है ना? तो क्या होगी इसकी? इसकी होगी हमेशा नेगेटिव। तो कॉन्केव लेंस की कैसी होती है? नेगेटिव। साइन कन्वेंशन बेटा दिमाग के अंदर होना चाहिए। अब आते हैं क्वेश्चन की तरफ। चलो फटाफट से क्वेश्चन को देखो, क्या बोल रहा है। An object 5 centimetre in length, हमें उसकी लेंथ गिवन है, मतलब हमें क्या है, उसकी हाइट गिवन है। Height is equals to 5 centimetre. आगे देखते हैं, is held 25 centimetre away from the converging lens, मतलब हमें u की वैल्यू दे रखी है 25 सेंटीमीटर। बेटा प्लस का 25 या नेगेटिव का 25? भैया नेगेटिव का, हाँ बहुत बढ़िया, समझ गया बेटा, होशियार हो गया। आगे देख, आगे फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर। बेटा कन्वर्जिंग मिरर कॉन्वर्जिंग लेंस यानी क्या है, कॉन्वेक्स लेंस। कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ भैया पॉजिटिव होती है तो हमें पता है यार, आप क्या हमें पागल समझ रहे हो, हमें आता है यार। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। आगे देखते हैं क्या बोल रहा है, draw the ray diagram and find the position, size and nature of the image. Rod जो आपका रे डायग्राम है वो तो हम ड्रॉ कर देंगे, बड़ा सिंपल है, बट हम डायरेक्टली निकालते हैं साइज वगैरह, है ना, हम वो सारी चीजें निकालते हैं, हम न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं। तो देखो सिंपल सी बात है, लेंस फॉर्मूला लगेगा। लेंस फॉर्मूला आई होप सबको आता होगा, नहीं आता तो यार ऐसे तो मत करो। One by F is equals to one by V minus one by U. क्या ये फॉर्मूला हर एक स्टूडेंट को आता है? फटाफट से बता दो, है ना। आपको वन बाई एफ की वैल्यू दे रखी है one by ten is equals to one by V हमें फाइंड आउट करना है, है ना, और माइनस, और ये कितना है, माइनस का, माइनस का वन बाय ट्वेंटी फाइव, है ना। अब इसको इस तरह शिफ्ट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, one by ten minus one by twenty five is equals to one by V. अब आपको बेटा एलसीएम ले लेना है। अगर किसी ने बोला कि एलसीएम नहीं आता तो पिट जाओगे, तो पिट जाओगे, क्योंकि बेटा एलसीएम देखो, चलो यार तुम, तुम्हें मैं बता ही देता हूं, ले यार देख एलसीएम कैसे लेते हैं, ध्यान से समझ लेना बेटा एलसीएम कैसे लेते हैं, एक बार बता रहा हूं, बार बार नहीं बताऊंगा। पच्चीस दस का मान लो एलसीएम लेना है, तो सबसे पहले ढूंढो स्मॉलेस्ट फैक्टर क्या है, तो स्मॉलेस्ट फैक्टर है पांच, है ना। तो पांच से पहले हमने क्या करा, इसको हम डिवाइड कर लेंगे, तो बचेगा पांच और ये बचेगा दो। अब मैं दो से कर लूंगा, फिर मैं पांच से कर लूंगा, है ना, तो सब कुछ कट जाएगा। तो इनको मल्टीप्लाई कर लो, पांच इंटू दो कितना होता है, पांच इंटू दो होता है दस, दस इंटू पांच कितना होता है पचास, तो एलसीएम आ गया पचास। ऐसे लेते हैं बेटा एलसीएम, ठीक है, ऐसे लेते हैं। तो इनका एलसीएम हमने ले लिया कितना, फिफ्टी, फिफ्टी, तो five minus two is equals to three by fifty, है ना। और रेसिप्रोकल करना मत भूलना, अगर रेसिप्रोकल नहीं करा तो जिंदगी जिंगा लाला हो जाएगी, है ना, जिंदगी जिंगा लाला हो जाएगी। तो हमारी v की वैल्यू कितनी आई, v की वैल्यू आ गई फिफ्टी बाय थ्री। ये है आपका फाइनल आंसर, ठीक है, v की वैल्यू आ गई फिफ्टी बाय थ्री। क्या यहां तक एकदम क्लियर है? हमने क्या निकाला, इमेज का डिस्टेंस निकाल दिया, ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब क्या बोल रहा है, नेचर बोल रहा है। तो देखो नेचर आपको पता है नेचर क्या है, इमेज का नेचर क्या है, खुद बताओ इमेज का नेचर क्या है। क्योंकि जो इमेज बनी है वो पॉजिटिव है, यानी इमेज कैसी बनी है, इस तरफ बनी है, इस तरफ बनी है, यानी इमेज कैसी है, रियल है, रियल है और इन्वर्टेड है, है ना, रियल है और इन्वर्टेड है। अगली चीज हमसे पूछ रहा है, अगली चीज हमसे पूछ रहा है साइज, इमेज का साइज बताओ। तो चलो इमेज का साइज निकाल लेते हैं। कैसे, एक हमारा प्यारा प्यारा सा बेटा मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता था, मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला आई होप सबको आता होगा, m equals to V by U। Lens के केस में, मिरर के केस में माइनस लग जाता था, और इसको हम बोलते थे height of image by height of object. क्या ये फॉर्मूला सबके दिमाग में है? बिल्कुल है। V और u की वैल्यू क्या सबके पास है? बिल्कुल है। तो वैल्यू अब आपको पुट करनी है, बाकी कुछ नहीं करना है। V की वैल्यू है फिफ्टी बाई थ्री, u की वैल्यू है माइनस का ट्वेंटी फाइव, तो पुट कर देते हैं fifty by three और डिवाइड बाय माइनस का 25 is equals to height of image. Height of image हमें गिवन थी कितनी, 5 सेंटीमीटर। देख लो बेटा कितनी दे रखी है, 5 सेंटीमीटर। बड़ा अच्छा सवाल है बेटा, एक सवाल के अंदर सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। 5 बाय हाइट ऑफ हाइट, अच्छा एक मिनट एक मिनट, अरे नहीं नहीं नहीं, हमें हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट गिवन है ना, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमें गिवन है, है ना, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमें गिवन है, तो हाइट ऑफ इमेज तो हमें निकालनी है। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमें क्वेश्चन में गिवन है जो कि है 5। अब कुछ नहीं करना बेटा, इसको इधर ले जाओ, बस निकाल लो, फटाफट से निकाल लो। क्या आ रहा है आंसर, जल्दी से बताएँ क्या आ रहा है बेटा आंसर। अब तो कुछ नहीं करना इसके अंदर, अब तो इसके अंदर कुछ बचा ही नहीं है, अब तो इसके अंदर कुछ बचा ही नहीं है, बेसिक कैलकुलेशन बची है, वो तो I hope इतनी कैलकुलेशन तो भैया करनी आती होगी, है, इतनी कैलकुलेशन तो करनी आती होगी। इसको यहां से यहां काट दो, 5 से कट गया, है ना, इसको यहां से यहां से काट दो, 10 आ गया, तो हाइट ऑफ इमेज आ गई, हाइट ऑफ इमेज आ गई माइनस का दस बाय तीन, ये आ गई हाइट ऑफ इमेज, ये आ गई हाइट ऑफ इमेज, है ना। चलो माइनस आए, माइनस का क्या मतलब है बेटा, देखो अगर ये क्वेश्चन समझ नहीं आया, मैं एक चीज बोल रहा हूं फिर से ध्यान से सुनो, क्योंकि यही क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के अंदर आ जाएगा और आप कंफ्यूज रह जाओगे। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने ज्यादा नंबर आएंगे, सिंपल सी स्ट्रेटेजी है, ठीक है। माइनस का क्या मतलब है, माइनस का यह मतलब है कि इमेज उल्टी है भैया। इमेज कैसी है, इमेज इन्वर्टेड है, कैसी है, उल्टी है, इन्वर्टेड है, इन्वर्टेड है। बहुत बढ़िया, क्लियर। और इन्वर्टेड किसके साथ बनती है, रियल के साथ बनती है, तो हमें पता ही है रियल का बड़ा हुआ इन्वर्टेड। बहुत बढ़िया, क्लियर। तो ये आ गया आपका हाइट ऑफ द इमेज, है ना। I hope ये समझ आ गया होगा, ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। दो तीन चीजें याद रखना, लेंस फॉर्मूला, साइन कन्वेंशन लगाओगे। देखो न्यूमेरिकल सॉल्विंग स्ट्रेटेजी क्या है, मैंने क्या करा, सबसे पहले मैंने देखा कि गिवन क्या है, मैंने गिवन लिखा और मैंने साइन कन्वेंशन लगाया। साइन कन्वेंशन लगाने के बाद मैंने लेंस फॉर्मूला लगाया। लेंस फॉर्मूला लगाने के बाद मैंने क्या करा, मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लिखा। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लिखने के बाद डायरेक्टली मेरी हाइट ऑफ इमेज निकल के आ गई। क्या है पॉइंट क्लियर है, क्या है पॉइंट क्लियर है। चलो एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको देके जाता हूं। जब भी आपकी मैग्निफिकेशन की वैल्यू में नेगेटिव साइन आपको दिख जाए तो समझ जाना इमेज है रियल प्लस इन्वर्टेड, ठीक है। और जब भी मैग्निफिकेशन में आपको पॉजिटिव दिख जाए तो समझ जाना वर्चुअल और क्या इरेक्ट। ये नोट कर लो, ये नोट कर लो। जब भी मैग्निफिकेशन में आपको नेगेटिव का साइन दिख जाए तो समझ लेना बेटा इमेज जो है वो रियल है, चाहे लेंस है चाहे मिरर है, फर्क नहीं पड़ता, दोनों के अंदर सेम है, दोनों के अंदर सेम है। ट्रिक बता रहा हूं, ट्रिक बता रहा हूं, कंफ्यूज रहते हैं बच्चे, ठीक है। चलो बेटा यहां तक clear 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 clear. अरे भैया चलो यार फटाफट से आगे बढ़ जाते हैं। मुझे पता है क्वेश्चन टफ है, मुझे पता है क्वेश्चन टफ है, है ना, इनके सोल्यूशन भी आगे गिवन है तो टेंशन मतलब पीपीटी में सब मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं फटाफट से। अगला क्वेश्चन है, a concave lens of focal length 15 centimetre forms an image 10 centimetre from the lens. बड़ा इंपॉर्टेंट है, इस पे भी डबल स्टार मार्क करो, डबल स्टार मार्क करो। क्यों? एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़ो, तुमने क्वेश्चन को गलत पढ़ा है, मैं गारंटी से बता सकता हूं। वापस से रीड करो, वापस से रीड करो। देखो, हमें यह तो समझ आ गया कि कॉन्केव लेंस की बात हो रही है। कॉन्केव लेंस कैसा दिखता था? ऐसा दिखता था, बहुत बढ़िया, है ना, ये तो हमें समझ आ गया। बट यहां पर देखो फोकल लेंथ गिवन है, बट यहां पर आगे क्या लिखा है देखना, an image 10 centimetre from the lens. मतलब ये तो 10 सेंटीमीटर गिवन है ना, ये ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस नहीं है। अरे मूर्ख बालक इधर आ जा, सुन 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 पास आ, ये ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस नहीं है, ये इमेज का डिस्टेंस है। इस वजह से बोला क्वेश्चन बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, बच्चों को ना दिमाग के अंदर सेट हो गया है कि कोई डिस्टेंस गिवन होगा तो ऑब्जेक्ट ही होगा, बट यहां पर खेला कर दिया तुम्हारे साथ। क्या कर दिया बेटा? खेला कर दिया तुम्हारे साथ। और तुम्हारे साथ क्या करा है, तुम्हें यह बोल दिया गया है कि 10 सेंटीमीटर क्या है, इमेज, इमेज का डिस्टेंस है, है ना, इमेज का डिस्टेंस है। चलो अब लिख लेते हैं फटाफट से, कॉन्केव लेंस जो होता है उसकी फोकल लेंथ कैसी होती है, एफ कैसी होती है, पॉजिटिव होती है, नेगेटिव होती है बेटा? नेगेटिव होती है, है ना। उसकी इमेज कहां बनती है, याद करो, याद करो, याद करो। मान लो ये कॉन्केव लेंस है, इमेज कहां बनती है? इमेज हमेशा इस तरफ बनती है बेटा, इस तरफ बनती है, बताओ इसी तरफ बनती है ना, लेफ्ट साइड ही बनती है ना। और मैंने क्या बताया, जब भी कोई भी चीज लेफ्ट साइड में होगी तो वो नेगेटिव होगी, हाँ या ना बोले यार, हाँ या ना बोले यार, बिल्कुल। तो इसका मतलब ये जो v की वैल्यू हमें गिवन है 10 सेंटीमीटर, ये भी हम क्या लेंगे, नेगेटिव लेंगे। Sign convention is the key. अगर साइन कन्वेंशन नहीं आया पूरा चैप्टर ऐसे जाएगा एरोप्लेन की तरह, ऐसे, ठीक है। चल आगे देखते हैं, how far is the object placed from the lens. हमें बताना है कि भैया u की वैल्यू बता दो यार, u कितना है, है ना, और draw the ray diagram. Ray diagram तो तुम खुद बना लोगे, इतने तो अब तुम सशक्त हो गए हो, तुम्हें सीख गए हो। अब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं फटाफट से। क्या लगाएंगे बेटा, लेंस फॉर्मूला। कहां हो तुम, कहां हो तुम, और बेटा मेरा मत देखो, खुद से करो, खुद से करोगे तभी मजा आएगा, है ना, बिना खुद से करे तो फिर तो यार क्या ही फायदा है ना। चलो minus one by fifteen is equals to, is equals to minus one by ten minus u, ठीक है। माइनस यू को मैं क्या करता हूं, इधर ले जाता हूं, तो आ जाएगा one by u is equals to one by fifteen minus one by ten. और टेन और फिफ्टीन का बेटा एलसीएम कितना होता है, एलसीएम लेना अभी सिखाया, कितना होता है, तीस होता है, है ना, कितना होता है बेटा, तीस होता है। तो ये आ जाएगा टू माइनस थ्री, आंसर आ जाएगा minus one by thirty. Reciprocal कर लेना, कभी यहीं तक ही छोड़ जाओ। तो अपनी v की वैल्यू क्या आ गई, v की वैल्यू आ गई माइनस थर्टी सेंटीमीटर। V नहीं सॉरी बेटा, u, u की वैल्यू आ गई, u की वैल्यू आ गई, u की वैल्यू आ गई माइनस थर्टी सेंटीमीटर। माइनस का मतलब क्या है, ऑब्जेक्ट तो हमेशा माइनस ही आता है यार भैया, ये तो हमें ही पता है, कैसी बात बता रहे हो यार, ये कौन सा नया है, ठीक है, बहुत बढ़िया। ये हमने फाइनली हमारा आंसर निकाल दिया है। अगला सवाल हमसे पूछ रहा है कि भाई रे डायग्राम बना दे। अरे भाई रे डायग्राम तुम बना दो, अब तुम्हें पता है देखो ऑब्जेक्ट कहां है, तीस सेंटीमीटर पे है, फोकल लेंथ कितनी है, पंद्रह है, फोकल लेंथ कितनी है बेटा, पंद्रह है। तो क्या हम अब रे डायग्राम बना सकते हैं? ये रहा इसका रे डायग्राम, ये रहा इसका रे डायग्राम, आप देख सकते हो ऑब्जेक्ट कहां पर है, टू एफ वन पे है, टू एफ वन पे है, है ना। तो ये आपका इसका रे डायग्राम आ जाएगा, इमेज यहां पर बनेगी, इसलिए बोला था रे डायग्राम इंपॉर्टेंट है, खुद से बनाने की प्रैक्टिस बेटा करते रहनी है। फटाफट से अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। आ जाओ, An object is placed at a distance of 10 centimetre from convex mirror. कौन सा मिरर बेटा? कॉन्वेक्स। देखो क्वेश्चन अपने एनसीईआरटी में सारे हैं, हमने शुरुआत करी कॉन्केव मिरर से, फिर हमने पढ़ा कॉन्वेक्स लेंस, अभी हमने क्वेश्चन देखा कॉन्केव लेंस का, और अब आ गया है कौन सा? Convex mirror. चलो कॉन्वेक्स मिरर कैसा दिखता है बेटा? ऐसा दिखता है, याद रखना बेटा, याद रखना, ऐसा दिखता है। चलो आगे देखते हैं क्या बोल रहा है। An object is placed at a distance 10 centimetre from the convex lens of focal length 15 centimetre. Given लिख लेते हैं, यू कैसा होगा, नेगेटिव होगा या पॉजिटिव होगा? नेगेटिव होगा। ये तो जीवन का सत्य है, इसको नहीं बदल सकते हम, है ना, ये तो जीवन का सत्य है। फोकल लेंथ बता भाई, कॉन्वेक्स मिरर की फोकल लेंथ कैसी होती है, जल्दी से बता दे, सबको मालूम है पॉजिटिव होती है, ठीक है, तो पॉजिटिव का 15 सेंटीमीटर। बहुत बढ़िया, आगे देखते हैं, find the position and nature. चलो कुछ नहीं करना बेटा, मिरर फॉर्मूला लगाना है। मिरर फॉर्मूला क्या बोलता है? मिरर फॉर्मूला बोलता है one by F is equals to one by U plus one by V. ये बोलता है, यही बोलता है, बहुत बढ़िया। तो अब तो आपको बस सारी चीजों को पुट कर देना है, तो अब मैं भी पुट करके दिखा देता हूं, बट चीटिंग मत करो यार, खुद से करो, खुद से नहीं करोगे मजा ही नहीं आएगा, खुद से करना सीखो, है ना। तो वन बाय वी माइनस, क्योंकि ये माइनस वन बाय टेन है, ठीक है, इसको मैं इधर शिफ्ट कर देता हूं, तो आपका वन बाय वी जो होगा वो आ जाएगा कितना, one by fifteen plus one by ten. LCM बेटा अभी लिया कितना, थर्टी, अभी लिया था थोड़ी देर पहले, याद कर ले, अभी लिया था थोड़ी देर पहले, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, चल है ना, एलसीएम ले लिया, कितना आ जाएगा two plus three, two plus three यानी कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फाइव, है ना। तो अब रेसिप्रोकल करना मत भूलना, रेसिप्रोकल करना आएगा तो थर्टी बाय फाइव और इसको काट देना तो ये कट जाएगा छह से, तो आंसर आ जाएगा आपका फाइनली सिक्स सेंटीमीटर। सिक्स सेंटीमीटर आ गई आपकी किसकी डिस्टेंस है बेटा, किसकी डिस्टेंस है, इमेज की डिस्टेंस। तो जो इमेज की डिस्टेंस है वो क्या आया है, पॉजिटिव सिक्स सेंटीमीटर। पॉजिटिव का मतलब क्या है, पॉजिटिव का मतलब क्या है कि इमेज क्या है, इमेज है आपकी वर्चुअल। अगर ये पॉजिटिव नेगेटिव का गेम नहीं समझ आता ना, अभी मैंने मैग्निफिकेशन समझाया था, याद कर ले, मैंने मैग्निफिकेशन में एक लाइन बोली थी कि जब भी मैग्निफिकेशन नेगेटिव यानी इमेज रियल, जब भी मैग्निफिकेशन पॉजिटिव तो इमेज क्या वर्चुअल। तो इसका मैग्निफिकेशन निकाल लेना। मैग्निफिकेशन मिरर के केस में क्या होता है, माइनस वी बाय यू, यही होता है। वी की वैल्यू कितनी है, छह, यू की वैल्यू कितनी है, माइनस टेन। पुट कर दो, पुट कर दो, माइनस, क्योंकि बाहर एक माइनस है, सिक्स बाय माइनस का टेन, है ना, तो माइनस से माइनस कट जाएगा, माइनस से माइनस कट जाएगा, फाइनल आंसर आएगा आपका कितना, ये आ जाएगा आपका थ्री बाय फाइव, पॉजिटिव का थ्री बाय फाइव, यानी इमेज कैसी है, वर्चुअल है। तो एक ट्रिक समझ लो, है ना, अगर तुम्हें साइन कन्वेंशन समझ नहीं आता, मैग्निफिकेशन निकाल लेना। मैग्निफिकेशन अगर आपका नेगेटिव आ जाए तो इमेज रियल, अगर पॉजिटिव आ जाए तो इमेज वर्चुअल। ये हो गई हमारी ट्रिक, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। I hope ये क्लियर है, बता दो, बता दो, है ना। ये आपके आंसर सारे के सारे चेक भी हम कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। देखो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर जो कि बोल रहे होंगे भैया यार बहुत सारी चीजें क्वेश्चन हमसे बन नहीं रहे, है ना। <clears throat> जब हमसे क्वेश्चन नहीं बनते ना तो हमें ना बहुत ज्यादा डर लगता है, हमें ऐसा महसूस होता है कि यार हम तो एक फेलियर ही है, हमसे तो कुछ नहीं हो पाएगा, बहुत डर लगने लगता है। एक चीज मैं आपको ना एक जिंदगी की एक बहुत बड़ी रियलिटी बताता हूं, जिंदगी में अगर कुछ करना है ना तो गिरना बहुत इंपॉर्टेंट है, फेल होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब जब आप फेल होते हो ना तब तक आप समझते हो इस दुनिया की सच्चाई, कौन आपके साथ है कौन आपके साथ नहीं है, रियलिटी आपको पता चलती है फेल होने पे। तो डरो मत कि फेल हो रहे हैं क्या होगा, मार्क्स नहीं आ रहे, डरना नहीं है। फेल हो रहे हो अच्छी चीज है, कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन नहीं बन रहे अच्छी चीज है, प्रैक्टिस करो होंगे, प्रैक्टिस करोगे होंगे। चलो अगले सवाल पे आते हैं, फटाफट से सॉल्व करो। Magnification produced by a plane mirror is plus one, what does this mean? बताओ। अभी बताया, पॉजिटिव साइन का मतलब है वर्चुअल, वर्चुअल का बड़ा भाई कौन? इरेक्ट, ये हमें पता है। और वन का मतलब क्या है? जब भी मैग्निफिकेशन वन के बराबर है, यानी जो साइज है इमेज का वो क्या है? सेम साइज है। ये तो भैया कहानी है, ये तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, तो थ्योरी के अंदर पढ़ चुके हैं, तो यही इसका आंसर है। बताओ क्या चीज क्लियर है? क्या एक्चुअली चीज क्लियर है? क्या आप समझ गए हो कि मैग्निफिकेशन वन का क्या मतलब है? कि इमेज की जो हाइट है वो सेम है, इमेज कैसी है? वर्चुअल है, वर्चुअल का बड़ा भाई इरेक्ट है। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन जल्दी बताएं, जल्दी बताएं बेटा, सिंपल है, सिंपल है, जल्दी बता दो एक बार फटाफट से, फटाफट से एक बार बता देंगे, है ना। चलो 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 चलो, अरे यार सिंपल है, इसमें तो कुछ है ही नहीं इस, ठीक है, हो गया हो गया, तो सबका यार बड़ा सिंपल है। देखते हैं, देखो क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, object 5 centimetre is placed at a distance of 20 centimetre in the front of the convex mirror. Convex mirror का सवाल है, अभी इससे पहले भी हमने कॉन्वेक्स मिरर का बड़ा लल्लू सा सवाल करा, वही सेम सवाल है। साइन कन्वेंशन बेटा याद रखेंगे, कॉन्वेक्स मिरर की जब भी हम बात करते हैं तो उसका फोकल लेंथ कैसा होता है, उसका फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव होता है। तो इसका मतलब क्या है कि फोकल लेंथ हमेशा उसका पॉजिटिव आ रहा होता है। इसके अंदर हमें क्या गिवन है, radius of curvature 30 centimetre, radius of curvature given है। तो उन्हें लग रहा था कि इनको ना रेडियस कर्वेचर दे देंगे तो फोकल लेंथ नहीं निकाल पाएंगे, बट उन्हें क्या पता था, हमें तो आइडिया है, हमें तो पता है कि जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है वो 2 टाइम्स होता है फोकल लेंथ के, क्या है सबको पता है। तो फोकल लेंथ कितनी होगी, half the radius of curvature. तो फोकल लेंथ कितनी होगी, प्लस का 15 सेंटीमीटर। बड़े सिंपल सा था, फोकल लेंथ आपने निकाल लिया। अब हमें और क्या क्या चीज गिवन है, हमें पता है डिस्टेंस जो है वो 20 सेंटीमीटर है, यू की वैल्यू है माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है position, nature and the size, मतलब हमें वी निकालना है। वी निकालने के बाद हमें मैग्निफिकेशन निकालना है, मैग्निफिकेशन निकालने के बाद हमें हाइट ऑफ दी इमेज निकाल ली है, है ना, मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले से। इसको डायरेक्टली मैं सॉल्व नहीं करा रहा हूं, आपको यहां पर कैलकुलेशन पूरी की पूरी दिखा देता हूं। ये हमने सारी चीजें लिख रखी हैं। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, फोकल लेंथ निकाल लेंगे जो कि आ जाएगी प्लस की 15 सेंटीमीटर। अब हमने क्या करा, फॉर्मूला लगाया, mirror formula, one by F equals to one by U plus one by V, उस फॉर्मूले को लगाया और फाइनली जो हमारा, जो हमारा जो वी निकल के आया, वी निकल के आया है 8.6 सेंटीमीटर। आप पॉज करके आप एक बार चेक भी कर सकते हो कि आपका यही आया। उसके बाद हमने क्या करा, मैग्निफिकेशन निकाला। मैग्निफिकेशन क्या होता है, minus V by U, minus V by U के फॉर्मूले से हमने मैग्निफिकेशन निकाला और वही बराबर होता है किसके, height of image by height of object के। तो जो फाइनल हाइट ऑफ इमेज आई वो कितनी आई, 2.2 सेंटीमीटर में, यानी 2.15 आई होगी। उसको राउंड ऑफ करके 2.2 सेंटीमीटर भी लिख के आ सकते हो, वरना 2.15 भी लिखकर छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये आपका फाइनल आंसर हो गया। सेम क्वेश्चन हमने प्रीवियस करा था, इस वजह से इसकी कैलकुलेशन मैंने सॉल्व नहीं करवाई। चलो बेटा अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, फटाफट से अगले सवाल की तरफ बढ़ जाते हैं। अगला सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क करेंगे। अगला सवाल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है, इस वजह से बोल रहा हूं स्टार मार्क करो। देखो सवाल के अंदर क्या बोला है, an object of size 7 centimetre, ध्यान से देखना, एक ऑब्जेक्ट है 7 सेंटीमीटर लंबा है ना, मोमबत्ती जी की हाइट हो गई है 7 centimetre, is placed at 20 centimeter in front of the concave mirror। ठीक है, एक कॉन्केव मिरर के, कॉन्केव मिरर कैसा दिखता था भैया, ऐसा दिखता था, है ना। उसके सामने मैंने क्या करा, उसके सामने मैंने एक मोमबत्ती जी को रख दिया है, ठीक है। उसकी फोकल लेंथ गिवन है 18 सेंटीमीटर, तो फोकल लेंथ बेटा पॉजिटिव होगी या नेगेटिव होगी? कॉन्केव की कैसी होती है, नेगेटिव होती है। बार बार मेरे साथ दोहराओगे तभी याद हो पाएगा, है ना। और हमें यू की वैल्यू भी गिवन है, यू भी है माइनस ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर। चलो अब हमसे क्या बोल रहा है, at what distance from the mirror should screen be placed so that sharply focuses image that can be obtained. हमसे बोल रहा है कि मैंने मोमबत्ती जी को तो रख दिया, अब मैं एक स्क्रीन को कहां पर रखूं कि स्क्रीन के ऊपर जो इमेज है मोमबत्ती जी की वो एकदम एक्यूरेट आ जाए। यानी वो क्या पूछ रहा है हमसे, अरे भैया कंफ्यूज कर रहे हैं हमको, कुछ नहीं पूछ रहा हमसे, सिर्फ और सिर्फ वी पूछ रहा है, वी वी, क्योंकि जहां पर इमेज बनेगी वहीं पर ही तो हमें स्क्रीन प्लेस करनी पड़ेगी ना बेटा, हाँ या ना बोले यार। तो बस हमें वी निकालना है। जितने भी ऐसे स्क्रीन वाले क्वेश्चन आते हैं ना, कंफ्यूज मत करो लैंग्वेज में, क्वेश्चन सेम है, हमें इसके अंदर भी क्या निकालना है, वी निकालना है। कुछ नहीं करना बेटा, वी निकालना है। अब आप अपना आराम से जो, अ, मिरर फॉर्मूला होता है वो आप लगा सकते हो, मिरर फॉर्मूला लगाओ, आंसर निकालो और जिंदगी में मजे करो। चलो बेटा निकाल देते हैं, एक बार आपकी तसल्ली के लिए निकाल देते हैं। One by V plus one by U, है ना, हमारे पास क्या क्या गिवन है, यू और एफ हमारे पास गिवन है, तो लिख देते हैं भैया फटाफट से फटाफट से फटाफट से। मैं कैलकुलेशन कर रहा हूं, कैलकुलेशन आप अपने अकॉर्डिंग करो जल्दीबाजी में, क्योंकि कैलकुलेशन में ही नंबर करते हैं सबके एग्जाम के अंदर, तो उसको स्ट्रॉन्ग कर लेना। मैंने इस वन बाई यू को इस तरफ शिफ्ट कर दिया तो माइनस में हो गया, और ये ऑलरेडी माइनस में था तो माइनस माइनस कट गया, तो ये प्लस का हो गया, प्लस का one by twenty seven is equals to one by V, है ना। अब एलसीएम ले लो, इन दोनों का एलसीएम ले लो, इन दोनों का एलसीएम आप कैलकुलेट करोगे तो आएगा 54, है ना। इन दोनों का एलसीएम आ रहा होगा 54, 54 से ये कितने टाइम जाएगा, 3 टाइम्स, माइनस का 3 प्लस का 2, तो ये फाइनल जो आ जाएगा आपका आ जाएगा minus one by fifty four. Reciprocal करना मत भूल जाना, वरना जिंदगी में जिंगा लाला हो जाएगा, ठीक है। तो बी की वैल्यू आ जाएगी 54 सेंटीमीटर। चलो, है ना, 54 सेंटीमीटर, बड़ा सिंपल था। वी की वैल्यू आ गई, तो स्क्रीन कहां पर प्लेस होनी चाहिए? स्क्रीन 54 सेंटीमीटर। अब देखो पॉजिटिव आया नेगेटिव आया, खुद बताओ, खुद बताओ, पॉजिटिव आया नेगेटिव आया, जल्दी बताओ, खुद बताओ क्या है बेटा, पॉजिटिव आया है या नेगेटिव आया है? एक बार जल्दी बताओ क्या आया है? नेगेटिव आया है। देखो यहां पर नेगेटिव का साइन था तो मतलब माइनस का 54 आया है। माइनस के 54 का क्या मतलब है? माइनस के 54 का यह मतलब है बेटा कि अगर ये कॉन्केव मिरर है, अगर ये ऑब्जेक्ट है, तो जो स्क्रीन है ना वो भी सेम साइड पे यहां पर प्लेस करनी पड़ेगी, यहां पर प्लेस करनी पड़ेगी। तो याद रखना इसका आंसर आएगा 54 centimetre and screen should be placed in the same side of the object. जहां पर ऑब्जेक्ट है उसी तरफ में, उसी सेम साइड पे हमें प्लेस करना पड़ेगा। अगर मेरी वी की वैल्यू पॉजिटिव आती, अगर वी की वैल्यू पॉजिटिव आती तो स्क्रीन कहां पर प्लेस करते? इस डायरेक्शन में प्लेस करते हैं। शुरू में साइन कन्वेंशन बताया था, इस तरफ यानी नेगेटिव, इस तरफ यानी पॉजिटिव। बताओ दिमाग के अंदर घुस गया? बहुत। ये था बड़ा अच्छा सवाल, इंपॉर्टेंट सवाल, इस पे इसी वजह से बोला था स्टार मार्क कर लेना। तो यहां पर आप मैग्निफिकेशन वगैरह भी निकाल सकते हो अगर क्वेश्चन के अंदर आगे पूछा गया होता तो, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Find the length of, uh, find the focal length of the lens of the power minus two dioptre, what is the type of the lens. चलो देखो एक फॉर्मूला आपको याद होगा, power is equals to one by F, है ना। और यहां पर फोकल लेंथ जो है वो मीटर में होनी चाहिए, याद आ गया। अगर इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो क्या फॉर्मूला था, हंड्रेड बाय एफ, यहां पर एफ इन सेंटीमीटर, है ना। ये फॉर्मूले की मदद से फोकल लेंथ आप निकाल सकते हो। बट यहां पर ना पावर में एक नेगेटिव का साइन लगा है, इसके बारे में बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। देखो जब भी पावर नेगेटिव आ जाए, ध्यान से नोट करके रख लो कहीं पर भी, जब भी पावर में नेगेटिव का साइन दिख जाए इसका मतलब है कि उसकी फोकल लेंथ भी नेगेटिव है। और फोकल लेंथ किसकी नेगेटिव होती है? कौन सा लेंस था, याद कर, याद कर, कौन सा लेंस था, कॉनकेव, कॉनकेव। और जब भी पावर पॉजिटिव आ जाए तो याद रखेंगे कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, ठीक है। तो नेगेटिव पॉजिटिव का याद रखेंगे। तो इस क्वेश्चन के अंदर पावर कितनी दी गई है, नेगेटिव, यानी ये लेंस कौन सा है, बोल दे यार, अब तो बोल दे यार, है, बोल दे यार, कॉनकेव है, बहुत बढ़िया, लेंस है कॉनकेव। हमें क्या बताना है, हमने टाइप ऑफ लेंस तो बता ही दिया, हमें बताना है फोकल लेंथ। तो फोकल लेंथ तो आप यहां पर निकाल दोगे, अ, two dioptre minus two dioptre is equals to one by F. F को इधर ले जाओ, टू को नीचे ले जाओ, F is equals to minus one by two, जो कि आएगा माइनस जीरो पॉइंट फाइव मीटर्स।
0.5 मीटर्स, मीटर्स के अंदर हमने निकाल दी है। क्या कुछ दिक्कत, क्या कोई कॉन्सेप्ट में मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है या सब कुछ समझ आ रहा है? अगर समझ आ रहा है तो एक काम करेंगे, क्या काम करेंगे, अपने मित्रों के साथ भी सेशन को शेयर करेंगे, सबकी मदद करेंगे बेटा, है ना। अकेले पढ़ के क्या मजा है यार, सबको शेयर करो तभी तो मजा आता है। चलो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। आई से हमारा आखिरी सवाल है आज का। अरे बहुत बढ़िया, चलो, अरे अरे चलो आखिरी सवाल पे आ गए। चलो, doctor has prescribed a corrective lens of power plus 1.5 D. एक डॉक्टर जी हैं, है ना, उन्होंने बोला है कि पॉजिटिव का एक आप लेंस यूज करो। क्या बोल रहा है, find the focal length of the lens, is the prescribed lens diverging और कन्वर्जिंग। अब खुद बताओ, पावर है पॉजिटिव, कौन सा लेंस है, कॉनकेव, कॉन्वेक्स। बेटा फिर कंफ्यूज हो रहा है तू, बताया जब भी पावर नेगेटिव है कॉनकेव, जब भी पावर पॉजिटिव है क्या कॉन्वेक्स। तो लेंस कैसा है, लेंस है कॉन्वेक्स। कॉन्वेक्स लेंस डाइवर्जिंग होता है या कन्वर्जिंग होता है? भैया याद कर लो, कन्वर्जिंग, कन्वर्जिंग, बहुत बढ़िया। तो कैसा है, कन्वर्जिंग लेंस है, बहुत बहुत बढ़िया। एक आपसे बोल रहे हैं कि पावर निकाल दो, मतलब फोकल लेंथ निकाल दो, तो आपको पता है power is equals to one by F, है ना। तो पावर आपको गिवन है 1.5 is equals to one by F. इसको यहां पर हम अगर सॉल्व करें, इसको इधर ले जाओ, इसको इधर ले जाओ, तो एफ की वैल्यू आ जाएगी वन बाय वन पॉइंट फाइव। तो आंसर आ जाएगा आपका ten by fifteen. Ten by fifteen को और डिवाइड कर लो तो ये आ जाएगा टू बाय थ्री। इसको और डिवाइड कर लो तो आंसर आ जाएगा आपका जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स मीटर। बहुत बढ़िया भैया, इतनी फटाफट कैलकुलेशन कैसे कर लेते हो यार आप, हमारा तो भेजा ही नहीं चल पाता। तो बेटा जब तू प्रैक्टिस करेगा तेरे से भी होने लगेंगे, सारा गेम प्रैक्टिस का है, है मैं कुछ वो चमत्कारी जड़ी बूटी तो खा के आया नहीं हूं कि मैं टक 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 कैलकुलेशन कर देता हूं, प्रैक्टिस कर रहा हूं, इतने सालों से पढ़ा रहा हूं तो आदत लग गई है यार, है ना। मेरा कोई ब्रेन सुपर इंटेलिजेंट नहीं है तुम कि भाई मैं तो एक बार में सब कुछ याद कर लेता हूं, नहीं, प्रैक्टिस, एवरीथिंग इज प्रैक्टिस, कुछ अलग नहीं है, सब प्रैक्टिस है, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? क्या मजा आया, क्या समझ आया? एक बार मजा आया समझ आया तो एक बार चैट में मुझे फटाफट से बता दो, फटाफट से बता दो क्या हमें समझ आया, जल्दी बता दो, जल्दी से बता दो। ये आपका इसका सारा आंसर है, ये आपको सारी चीजें जो पीडीएफ है टेलीग्राम वगैरह पे मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और उसके अलावा बस मैं इस सेशन को एंड करने से पहले एक चीज बोलूंगा, वक्त आ चुका है, वक्त आ चुका है खुद को प्रूव करके दिखाने का, समय आ चुका है, उठो और खुद को प्रूव करो। जो लोग बोल रहे हैं ना कि तुझसे नहीं हो पाएगा, उन लोगों को गलत प्रूव करना है तुम्हें, याद रखना इस बात को। तो इसी मोटिवेशन के साथ आज का सेशन एंड करते हैं, मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर। Take care, bye bye bye, चलो बाय।